जय श्री राम, हर हर महादेव। आइए आज जानते हैं महालक्ष्मी पूजन के बारे में। श्री महालक्ष्मी पूजन मिति कार्तिक कृष्ण पक्ष चतुर्दशी रविवार दिनांक 12 नवंबर 2023 को प्रदोष व्यापिनी अमावस्या होने से इसी दिन ही दीपमालिका पर्व मनाया जाएगा एवं एवं महालक्ष्मी का पूजन किया जाएगा। और महालक्ष्मी का पूजन भी इसी दिन ही किया जाएगा। प्रातःकाल 12 नवंबर तेईस को वार्षिक लगन में पूजन का जो सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है, सात बजकर के बीस मिनट से नौ बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। दिव्या दिन में जो कुंभ लगन आएगा, कुंभ लगन का जो सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है वो इस प्रकार से रहेगा। दोपहर एक बजकर चौबीस मिनट से दो बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। शाम को प्रदोष काल में जो पूजन करना चाहते हैं और प्रदोष वेला सर्वश्रेष्ठ वेला होती है, गृहस्थियों के लिए सर्वश्रेष्ठ है, जो पाँच बजकर उनतालीस मिनट से रात्रि आठ बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। शाम को वृषभ लगन पाँच बजकर पचपन मिनट से सात बजकर पचास मिनट तक रहेगा। और जो अपने प्रतिष्ठान एवं व्यापार गृह पर पूजन करना चाहते हैं वो मध्यरात्रि सिंह लगन में, सिंह लगन का जो सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है शास्त्र के अनुसार रात्रि बारह बजकर के चौबीस मिनट से लेकर के दो बजकर अड़तीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त रहेगा। तो सिंह लगन में अपने व्यापार स्थल पर, प्रतिष्ठान पर आप भगवती महालक्ष्मी का पूजन करें, कनक धारा स्तोत्र के पाठ करें या किसी वैदिक विद्वान ब्राह्मण के द्वारा करवाएं, श्री सूक्त के पाठ करें, अष्टमहालक्ष्मी स्तोत्र के पाठ करें, पुरुष सूक्त के पाठ करें और गोपाल सहस्त्र नाम के पाठ करते हैं तो भगवती महालक्ष्मी की कृपा व कुबेर जी महाराज का भंडार हमेशा भरपूर रहता है। जिनको चौगड़िए के अनुसार पूजन करना है, चौगड़िए के अनुसार श्रेष्ठ जो चौगड़िया आ रहा है शाम को पाँच बजकर के उनतालीस मिनट से लेकर रात को दस बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा, जिसमें सुबह अमृत और चरका चौगड़िया रहेगा। और दीप मालिका पर्व की आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। वैदिक विद्वान ब्राह्मणों के द्वारा महालक्ष्मी पूजन करवाने तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नवरत्न वास्तु ज्योतिष कथावाचक पंडित Dinesh Guru, Guru Vihar colony, Pushkar road, Kotda, Ajmer. ऐसे ही अनेक नए नए वीडियो एवं जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय जय श्री सीताराम, हर हर महादेव, महालक्ष्मी का भंडार सदा भरपूर रसी। एक बार पुनः आप सभी को दीपावली महापर्व की ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएं। जय श्री राम, हर हर महादेव।